चलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Vivek Mishra Trading में। सिस्टर हम लोग जिस कंपनी के ऊपर अपडेट लेने वाले हैं वैशाली फार्मा लिमिटेड है। दोस्तों, इसको हम लोगों ने जब लास्ट टाइम डिस्कस किया था तो मैंने आपको कुछ टारगेट सजेस्ट किए थे, वो टारगेट अब हिट हो चुके हैं। तो जो भी लेटेस्ट फाइनेंशियल कंडीशन का अपडेट है और चार्ट पे जो नज़र आता है कि कहाँ पे ख़रीदने के लिए जाना चाहिए, क्या टारगेट लेके चल सकते हैं, उन सभी चीज़ों पे हम लोग इसमें इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। और मैं आप पे आपको ये भी अपडेट करना चाहता हूँ दोस्तों कि इसको हम लोग तब से डिस्कस कर रहे हैं जब इसका शेयर का प्राइस हम लोगों को अराउंड थर्टी सिक्स रुपीज़ सिक्सटी रुपीज़ के अराउंड हम लोगों को देखने को मिलता था। इस पर देखिए हम लोगों ने बहुत अच्छे से डिस्कस किया है। पुराने वीडियोस पे जाएंगे दोस्तों तो ये देखिए वैशाली फार्मा हम लोगों को देखने को मिलता है फिफ्टी फाइव रुपीज़ पे। तो ग्यारह महीने पहले ही ये फिफ्टी फाइव पे था, अभी हम लोगों को वन सिक्सटी थ्री रुपीज़ के अराउंड देखने को मिलता है। तो ग्रोथ तो हुई है और कंडीशन भी कंपनी की काफ़ी बेटर हुई है। तो सारी चीज़ें समझेंगे दोस्तों। एक टाइम था इन्फोटेक को हम लोग बहुत बारीकी से समझते थे, बहुत प्रॉफिट बनाया इस शेयर से। आठ रुपये नब्बे पैसे पे दिखा रहा है, सौ रुपये इसके बाद ये हुआ था और फिर उसके बाद इसमें प्रॉफिट बुकिंग देखने को मिली थी, काफ़ी बेहतरीन मूवमेंट थी। तो अभी वैशाली फार्मा पे क्या क्या अपडेट है वो समझते हैं। करंटली दोस्तों one sixty three rupees sixty five पैसे के अराउंड ट्रेड कर रहा है। अर्निंग पर शेयर इसकी अच्छी हो रही है। प्राइस अर्निंग रेशियो 25.64 देखने को मिल जाएगा। अगर इसके चार्ट पे अपडेट नज़र डालेंगे दोस्तों तो ये पूरी तरीके से पूरे साल प्रॉफिट में रहा है और बहुत अच्छा प्रदर्शन रहा है। जैसे आज का देखिएगा, वीक का देखिए, मंथ पे देखिए, सिक्स मंथ में भी अच्छा खासा है। ईयर पे 200 परसेंट का प्रॉफिट, फाइव ईयर पे 250 परसेंट का, ऑल टाइम पे 250 देखने को मिलता है। तो बहुत बेहतरीन, मतलब जब भी आपने ख़रीदा हो इस टाइम पे आप इसमें प्रॉफिट में ही हैं। तो काफ़ी समझने के लिए इंपॉर्टेंट शेयर हो जाता है। तो चीज़ें इसकी समझते हैं बारीकी से, बहुत कुछ मिलेगा आपको जानने के लिए। अभी देखिए दोस्तों, इसका मार्केट कैपिटल जो है बहुत बड़ी नहीं है, इसकी मार्केट कैपिटल बस 173 करोड़ की ही है। पर कंपनी का जो परफॉर्मेंस रहा है, कंडीशंस रही है, बेटर पे बेटर होते जा रही है और आने वाले टाइम में ये ज़रूर और ग्रो करने वाली है। प्रॉफिट ग्रोथ की बात करें तो 168 परसेंट का ग्रोथ रहा है। दोस्तों ये एक चीज़ ध्यान में रखना चाहिए कि या तो कुछ कंपनियां होती हैं जो मतलब बहुत ऊपर चली जाती हैं, फिर उसके बाद वो एक तरीके से फ्लैट लाइन, मतलब अब उनमें ग्रोथ नहीं हो रही है, बस अब वो मेंटेन करने की कोशिश कर रहे हैं कि हम इतने प्रॉफिट हमेशा करते रहें। और कुछ कंपनियां इस फील्ड में आती हैं जो मतलब इस टाइम पे ग्रोथ पीरियड में रहती हैं, पूरी तरीके से ग्रोथ पे। तो ये कंपनी का जो डाटा देखने को मिलता है ये ग्रोथ ओरिएंटेड ज़्यादा दिखता है, मतलब ग्रोथ के ऊपर इनका अभी इस टाइम पे ज़्यादा ध्यान है। कंपनी नई नहीं है बट जो ग्रोथ की बात करें तो वो कुछ हलचल जो है दो तीन साल में दिखने को मिली है। मैं देखा है मैंने दोस्तों कि इसकी जो ग्रोथ है वो कोविड के टाइम पे से थोड़ी इंक्रीज़ हुई, क्योंकि उस टाइम पे बहुत ज़्यादा मेडिसिन की डिमांड थी। सो सभी ही, चाहे किसी भी प्रकार की कंपनियां थी, सभी की जो फाइनेंस मतलब pharmaceuticals में बिलोंग करती थी, सभी को प्रॉफिट हुआ। तो इस वजह से इनको थोड़ा स्टेबल होने का मौका मिला, इन कंपनियों को थोड़ी प्रॉफिट हुई अच्छी, उस वजह से इन्होंने अपना जो मेंटेन मेंटेनेंस है कह लीजिए उसको काफ़ी बढ़िया किया, दुरुस्त किया। अब दे, देखिए अगर हम लोग दिसंबर 2019 से डाटा देखें तो यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा कैसा कैसा डाटा आता था। फिर इन्होंने देखिए जून 2021 से एक बार भी इसका डाटा नेगेटिव में नहीं गया, और अभी जो दिसंबर का लेटेस्ट प्रॉफिट आया था वहाँ पे 2.66 करोड़ का प्रॉफिट हुआ है, तो बहुत बढ़ा है इनका प्रॉफिट। अगर हम पुराने नंबर देखें, कोविड से पहले देखेंगे बस 24 लाख के अराउंड का प्रॉफिट, और अब एक टाइम है दो करोड़ छाछठ हज़ार का प्रॉफिट, और छाछठ सिक्सटी सिक्स लाख का प्रॉफिट, तो काफ़ी ज़्यादा इंक्रीज़ हुआ है। और अगर ओवरऑल इस तरीके से देखें, मतलब 2011 से लेके 2022 तक का देखें तो यहाँ पे देखिए कितना कम कम प्रॉफिट होता था। और ये कोविड के दोनों अगर हम साल गिन लें तो पहले में बस एक करोड़ का, दूसरे में चार करोड़ का, और अभी जो बारह महीने की कंडीशन चल रही है वहाँ पे दोस्तों ये छः करोड़ तक का प्रॉफिट देखने को मिलता है, तो काफ़ी सुधार हुआ है। ऐसा नहीं दोस्तों कि इसकी सेल पहले बढ़ बड़ी नहीं थी। अगर हम लोग 2013-2014 की सेल देखें तो वहाँ पे हम लोगों को देखने को मिलेगा कि कंपनी को मतलब 100 करोड़ से ज़्यादा का सेल कर रही थी, बट प्रॉफिट में बहुत छोटे-छोटे नंबर आ रहे थे। पर यहाँ पे जो चीज़ें हैं इनके लिए थोड़ी बेटर हुई हैं, यहाँ पे थोड़ा प्रॉफिट मार्जिन भी इनका अच्छा हुआ है, तो ये चीज़ें जो हैं यहाँ पे इनका ग्रोथ का बहुत अच्छे से यहाँ पे जो ग्रोथ है वो मेंटेन करके रखा है। तो ओवरऑल बात करें दोस्तों तो बहुत बेहतरीन चल रहा है, कैश फ्लो भी ठीक ठाक है, रेशियोज भी सही आ जाते हैं। तो कहाँ पे खरीदने के लिए जाना चाहिए, क्या टारगेट लेके चल सकते हैं, वो समझते हैं। देखिए इसको जब मैंने लास्ट टाइम आपको अपडेट किया था तो thirty seven rupees forty five forty five rupees के बीच में खरीदने का टारगेट था, फिर सिक्सटी, सिक्सटी फाइव, फिर बड़े बड़े टारगेट मिलते गए। फिर मैंने आपको और पहले अपडेट किया था तब मैंने आपको ये कुछ लेवल बताए थे। यहाँ पे हम लोगों को देखने तीन महीने जब पहले हम लोगों ने अपडेट लिया था तब की बात कर रहा हूँ मैं, तो मैंने आपको एक सौ इक्कीस रुपये का स्ट्रॉन्ग सपोर्ट बताया था और उसको ध्यान में रख के आपको इसमें खरीदारी करनी थी एक सौ उनतालीस से नीचे। उसके बाद टारगेट था 159 का और उसके बाद 181 का टारगेट लेके हम लोग चल रहे हैं। तो ऑलरेडी 159 का अचीव हो गया है, तो इस पर अब क्या अपडेट है वो बात करते हैं। तो करंटली दोस्तों जोन में कुछ इतना ज़्यादा चेंज नहीं हुआ है।
और जो सपोर्ट है वो अभी भी एक सौ इक्कीस रुपये के अराउंड बरकरार है। बाई एबल जो पोजीशन है मतलब ठीक ठाक जोन में, अगर लॉन्ग व्यू है तो करंट प्राइस पे भी बाई कर सकते हैं क्योंकि कंपनी और ऊपर जाने का दमखम रखती है। पर अगर इस तरीके से व्यू है कि शॉर्ट में ही प्रॉफिट बनाना है तब आप इसको सही जोन में ही खरीदिए, जो कि 140 के नीचे अभी नज़र आता है। अब हम लोगों का 160 रुपीज़ के अराउंड वाला टारगेट हिट हो चुका है, तो इसके बाद टारगेट जो है वो one eighty one rupees zero five पैसे का रहने वाला है। पर सिर्फ इतनी सी ही बात नहीं थी, वरना ये तो आप लोग पुरानी वाली वीडियो देख सकते थे जिनको अपडेट चाहिए था। चीज़ यहाँ पे समझने वाली दोस्तों ये है कि इसमें अब ये जो लेवल है, जो आज शेयर जहाँ पे गया है, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट लेवल है। इसके ऊपर हम लोगों को कल भी देखना होगा। कल अच्छी इन्वेस्टमेंट के साथ अगर ये इसके ऊपर बने रहता है लास्ट दिन, मतलब क्लोजिंग तक कल, तो उम्मीद हम लोगों की ज़्यादा बढ़ने जाने वाली है वन एट्टी रुपीज़ टारगेट और टू हंड्रेड टारगेट को ध्यान में रखने के लिए। वरना क्या होएगा, यहाँ पे प्रॉफिट बुकिंग पहले भी हुआ था, शेयर देखिए इस लेवल के अराउंड गया था, फिर फिसल गया था, यहाँ पे भी बहुत बार देखा गया, फिर इसके बाद फिसल गया। तो ये काफ़ी स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस लेवल है। पर खैर इस बार जो है काफ़ी अच्छी इन्वेस्टमेंट देखिए लगातार, मतलब हम लोगों को एक सौ पच्चीस रुपये से देखिए लगातार ये शेयर ऊपर जाए जा रहा है। तो यहाँ पे पक्का प्रॉफिट बुकिंग के चांसेस थोड़े इंक्रीज रहते हैं, इसलिए थोड़ा सावधानी से जोन मिलने पे यहाँ पे एंट्री ले सकते हैं। जिनका बहुत ज़्यादा लॉन्ग व्यू है वो स्टिल इस पे बन के चलिए बड़े टारगेट के लिए, जैसे वन एट्टी वन का टू हंड्रेड तक का। और जो लोग शॉर्ट व्यू टारगेट देख रहे थे वो कल प्रॉफिट बुकिंग कर सकते हैं क्योंकि चांसेस है यहाँ से गिरने का। और फिर उसके बाद वापस से आप इसमें एंट्री के लिए एक सौ बीस रुपये से लेके आप इसको एक सौ तीस रुपये के बीच पे जा सकते हैं, जो शॉर्ट शॉर्ट्स मतलब शॉर्ट टर्म व्यू रखते हैं। तो इस प्रकार से इस पर अपडेट हो जाएगा। कंडीशन की बात करें दोस्तों तो बाकी सारी चीज़ें ठीक ठाक ही दिखती हैं। आज मार्केट रेड में ही रही पूरा, आज हम लोगों को क्लोजिंग रेड में ही देखने को मिली। तो इस प्रकार से था आज ये शेयर, इसके ऊपर अपडेट। Thanks for watching video, मिलता है आपको नेक्स्ट के साथ नेक्स्ट वीडियो में।